नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल AMIT GS CENTER में। दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि किस तरीके से जो पूर्व से पश्चिम की तरफ बहने वाली नदियां हैं उनका नाम याद करेंगे। ठीक है, उसके लिए हम बहुत ही शॉर्ट तरीके से, बहुत ही एक आसान तरीके से याद करने का एक ट्रिक निकालेंगे। ठीक है, वो ट्रिक है समानता। ठीक है, ये वो ट्रिक है जिसकी सहायता से हम इन चार नदियों का नाम आसानी से याद कर पाएंगे। ठीक है, तो सौ, सौ से क्या है, साबरमती नदी। ठीक है, माँ से माही नदी, नौ से नर्मदा नदी और ता से ताप्ती नदी। दोस्तों, ये चार नदियां हैं जो पूर्व से पश्चिमी घाट के तरफ बहती हैं। ठीक है, ये कहाँ जाकर गिरती हैं, तो ये खंभात की खाड़ी में जाकर गिरती हैं। कहाँ पर लास्ट में, कहाँ पे ये इसका जो जल है कहाँ जाके मिल जाता है, तो वो अरब सागर में, सागर में मिल जाता है। ठीक है, यहाँ पर एक फैक्ट और है, यहाँ पर इन चारों में या फिर एक नदी और कह सकते हैं, एक नदी और है, वो है लूनी नदी। ठीक है, ये भी क्या है, पूर्व से पश्चिम की तरफ ही बहती है। ठीक है, तो इन पांचों में सबसे लंबी नदी, ठीक है, सबसे लंबी नदी नर्मदा नदी है, जो पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है, लगभग एक हज़ार किलोमीटर। ठीक है, तो अब हम बात कर लेते हैं साबरमती नदी। साबरमती नदी का जो उद्गम स्थल है वह है धेबार झील राजस्थान में। ठीक है, माही नदी की बात कर लेते हैं तो माही नदी का उद्गम स्थल है एमपी और विंध्याचल, माही नदी की बात कर लेते हैं तो माही नदी का जो उद्गम स्थल है वो है मध्य प्रदेश के विंध्याचल पर्वत से, ठीक है। और ये बहती कौन-कौन से राज्यों में है? तो ये बहती है मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात में, ठीक है। अब हम बात करते हैं नर्मदा की, तो नर्मदा भी कहाँ से? ये अमरकंटक से निकलती है मध्य प्रदेश के, ठीक है। और ये कौन से राज्य में बहती है? तो मध्य प्रदेश और गुजरात में, ठीक है। गुजरात से होते हुए फिर ये कहाँ पे चली जाती है? खंबात की खाड़ी में जाकर गिर जाती है और अरब सागर से जाके मिलती है, ठीक है। अब बात करते हैं हम ताप्ती नदी की, तो ताप्ती नदी कहाँ कहाँ बहती है? तो मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में, ठीक है। और इसकी जो उत्पत्ति हुई है कहाँ से हुई है? ये मध्य प्रदेश के मुल्ताई से हुई है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।